अलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू मंदीप एजूकेशन अकेडमी जीटीव चैनल तो बच्चो, क्लास 11 फिजिक्स के फाइनल एक्जाम्स के इंपोर्टेंट डेरिवेशन की सिरीज में आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट डेरिवेशन मतलब this is one of the most important derivations of the whole syllabus top 5 derivations में ये आता है और ये banking of roads का derivation है बच्चो तो इस derivation को मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ और इसके PDF notes अगर आपको चाहिए तो हमारा telegram channel join कर लो वहाँ पर ना सिर्फ इस topic के बलकि बहुत सारे important PDFs आपको मिल जाएंगे और आपकी class 11 physics की preparation के लिए जितने भी important videos है final exam की preparation के लिए उन सबके link भी आपको description में मिल जाएंगे तो बहुत सारा material है थोड़ा explore कर लेना शुरू करते हैं बच्चो banking of roads का मतलब क्या होता है banking of roads का मतलब होता है कि जहां पर road मुड रही है जहां पर road circular turn ले रही है उस circular turn के outer वाले हिस्से को उठा देना जैसे यहां पर मैंने एक road दिखाई है मैंने specially car का face इस तरफ बना रहा है ताकि आपको समझ में आ जाए कि यह ऐसे कोई slanting road नहीं है मतलब ऐसे चड़ाई वाली road नहीं है इधर आ रही है यह road जैसे अगर मैं यहां पर यह road का आपको थोड़ा सा 3D pattern दिखाऊं तो आपको बात समझ में आएगी यह जो road है ना यह ऐसे मुरती वह आ रही है हना यह road ऐसे आ रही जैसे racing tracks होते है तो इसका जो outer edge है वो थोड़ा उचा है और inner edge जो है वो नीचा है ऐसा हमें करना पड़ता है circular turns पे क्यूं करना पड़ता है उसी के बारे में यह video बनाया गया है circular turns पे हमको ऐसा करना पड़ता है outer edge को उठाना पड़ता है with respect to inner edge और इसी चीज़ को बोलते है banking of roads हम बोलेंगे कि इस road को हमने bank कर दिया है clear हो गई बात अच्छा क्यूं उठाना पड़ता है बचो अगर यह road flat होती अगर यह road flat होती अगर यह road flat होती ऐसे outer edge हमने उठाई ना होती तो यह जो car हमारी तरफ आ रही है यह जो car आ रही है ऐसे ऐसे car आ रही है तो आप जानते हो कि कोई भी चीज़ जब circle में घूमती है तो उसे centripetal force चाहिए होता है तो इसको अंदर की तरफ center की तरफ अगर यह ऐसे घूम रही है तो circle का center obviously यह part हुआ तो इसको center की तरफ एक force चाहिए होगी वरना यह circular turn नहीं ले पाएगी हना बिना centripetal force के कोई भी body circle में नहीं घूम सकती तो अगर यह road flat हो तो यह circular turn लेगी तो इसको centripetal force कौन provide करेगा यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं ऐसे case में centripetal force provide करता है सिर्फ friction क्योंकि body की जो natural tendency होती है वो road छोड के बाहर निकलने की होती है हना आप जानते भी हो अगर racing वगरा मैं आपने देखा होगा speed थोड़ी जादा हो तो car turn लेई नहीं पाती कार बाहर निकल जाती है तो जो tendency है circular turn लेते हुए इस body की वो बाहर निकलने की है तो friction उसे बचा सकता है अगर friction अंदर की तरफ लगे तो friction ने तो यार motion के against लगना है तो यह body बाहर निकलने की कोशिश करेगी तो friction अंदर लगेगा इसको बचा लेगा वो इसको बाहर निकलने से चीज रोकेगी और इसको circle में घुमने के लिए centripetal force मिल जाएगी लेकिन यह बड़ी dangerous situation है because we are relying only on the friction for safe turning अब friction का क्या भरोसा भाई बारिश हागी friction कम हो गया road थोड़ी smooth होई friction कम हो गया तो हमने सोचा कुछ ऐसा किया जाए कि centripetal force प्रोवाइड करने का पूरा जिम्मा friction पे ना आए कोई और भी force present हो जो centripetal force प्रोवाइड कर सके उसी के लिए हमने road को bank किया यानि road की outer edge को उठा दिया इससे हुआ क्या इससे यह हुआ कि जो normal reaction पहले ऐसे लग रहा था car पे अब वो normal reaction लगने लगा ऐसे क्योंकि यार normal reaction ने तो हमेशा surface के perpendicular लगना है वो normal reaction लगने लगा ऐसे n तो उस normal reaction का एक component यह अगर ऐसे आ रहा है यह circle ऐसे है तो center कहा होगा इस circle का इस तरफ होगा न तो इस तरफ अपने को एक force चाहिए जो centripetal force प्रवाइड कर सके तो अगर यह टेड़ा हो जाएगा जब car बिल्कुल flat चल रही थी तो यह उपर था पूरा ही उपर चला गया जब car flat चल रही थी तो यह ऐसे था तो इधर इसका कोई component था ही नहीं क्योंकि किसी भी vector का 90 degree पर कोई component नहीं होता लेकिन जब यह ऐसे टेड़ा हो गया न बच्चो तो इसका एक component आपको इधर मिलेगा और वो component इसको centripetal force प्रवाइड करेगा हना वो component इसको centripetal force प्रवाइड करेगा friction तो है भाई road तो अभी भी rough है न ऐसा तो है नहीं कि friction खतम हो गया friction तो है लेकिन friction की मदद कर रहा है अब यह component friction किदर होगा अभी भी road की जो अभी भी car की जो tendency है बाहर निकलने की है तो obviously जो friction लगेगा वो road के along लगेगा ऐसे जो car को बाहर निकलने से बचाएगा अना तो यह friction है अब ज़रा पहले इन forces का काम तमाम कर दें यह n है आप जानते हो अच्छा यह angle मान लेते है थीटा है इस एंगल इस थीटा इसको हम लोग बोलते है banking एंगल क्योंकि इतने पही हमने इसको उठाया है ठीक अच्छा alternate interior angle zoom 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 तो यह angle भी क्या होगा थीटा ठीक है अगर यह friction है F तो इस friction का यह component होगा F cos थीटा और friction का इस तरफ एक component होगा F sin थीटा friction का friction के जो components हैं हम उसको yellow से बना लेते हैं ठीक है friction के components को हम लोग yellow से बना लेते हैं friction का यह component होगया एक यह और एक component इधर है ठीक है यह समझ गए white वाला तो है यह वो तो normal reaction का है तो friction के components हमने yellow से बना लिए समझ गए तो ये कौन-कौन से components होंगे ये component है friction का f cos theta और ये component है f sin theta ये component है f sin theta ओके, अच्छा, car का weight कैसे लगेगा भई, weight तो हमेशा vertically downward लगता है तो इस car का weight है, mg को हम लोग pink से लिख लेते हैं अना, इस car का weight जो है, वो यहीं लगेगा vertically downward इसी component की direction में ऐसे और इस mg के भी अगर हम लोग दो components करें तो एक component इधर perpendicular to the plane ये अना, थोड़ा side में लिख देते हैं ये, तो ये हो गया हमारा mg ये हो गया हमारा mg और mg का ये component इधर आप जानते हो कि ये वाला angle भी थीटा होता है और mg का एक component इधर down the plane clear? तो ये कौन-कौन से components है? ये है, ये तो mg है ये तो mg खुद है और ये angle होता है थीटा तो आप जानते हो कि ये mg cos थीटा होता है और ये वाला जो pink वाला component है ये mg sin थीटा है इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो हम लिखते नहीं बहुत mix-up सा हो जाएगा यहां लिख दूँ, चलो मैं लिख देता हूँ बट इसकी derivation में ज़रूरत नहीं है this is mg sin थीटा और ये वाला हमारा जो component था friction का ये वाला component था F sin थीटा ये component था friction का F sin थीटा O.K. Normal reaction के components हमने बना लिए एक तो ये हो गया, देखो एक component ये होगा, हना एक component ये होगा, तो अगर ही angle थीटा है, vertically Opposite Angles तो ये वाला angle भी क्या होगा थीटा और N का ये वाला component क्या होगा theta angle पर जो component होता है वो क्या होगा n cos theta और इधर वाला यह जो white वाला component है यह होगा n sin theta ठीक है गबराओ मत इतने ही है बहुत easy है थोड़े lines जादा है तो बच्चों को थोड़ी सी confusion हो जाती है एक बार rewind करके देख लेना बहुत ही असान है अच्छा हमें तो सिर्व य action का component आया इसी की वज़ा से हमने इस road को टेड़ा किया था ताकि n का एक component हमें इस तरफ मिल सके जो centripetal force प्रवाइड करने में friction की मदद कर सके तो यह जो दोनों है f cos theta plus n sin theta ये दोनों मिलके greater than equal to mv square upon r होने चाहिए क्योंकि यही दोनों मिलके centripetal force प्रवाइड करने वाले हैं अगर ये centripetal force जितनी कार को चाहिए उससे ये कम है इनका sum तो ये centripetal force प्रवाइड करेंगे कैसे तो इनका sum जो है that must be greater than the required centripetal force which is mv square by r अच्छा आप जानते हो friction होता है mu into n तो इसको mu into n लिख दिया इसको cos theta लिख दिया और अच्छा हम ये मानके चलें कि कम से कम ये कितना होना चाहिए कम से कम तो इतना होना चाहिए हाना तो हम इसको अभी equal to के sign के साथ ही लेकर चलें कम से कम ये इतना होना चाहिए इससे जादा हो तो चलेगा कम से कम इतना होना चाहिए हाना तो steps आपको पता होने चाहिए पहले हमने friction को mu into n रखा फिर हमने n common ले लिया n यानी की normal reaction ठीक तो एक equation हमारी ये बन गई एक equation हमारी ये बन गई इसको हम equation 1 बोल देते हैं also vertical forces balanced रहेंगी vertical forces n cos theta के against n cos theta के against क्या है n cos theta के सामने क्या है कार ऐसे ऐसे थोड़ी कर रही है तो vertical वाली तो balanced है तो n cos theta के सामने क्या है mg और f sin theta तो n cos theta is equal to mg plus f sin theta अब f sin theta को आप इधर ले आओ तो n cos theta minus f sin theta equal to mg यहाँ पर भी हम क्या करेंगे f की जगा mu into n पुट करेंगे और n common ले लेंगे और यह हमारी दूसरी equation हो जाएगी ठीक है n अपने को नहीं चाहिए तो हम first और second को divide कर देंगे ठीक है हम क्या करेंगे first और second को divide कर देंगे तो पहले यह लिख लो n into mu cos theta plus sin theta n into mu cos theta plus sin theta equal to m v square over r divided by दूसरीवाली equation n into cos theta minus mu sin theta and that is mg ठीक है तो जो जो cancel हो रहा है r g की value यह आएगी बच्चो और अगर मैं इसको उपर नीचे sin theta यह cos theta से divide कर दूँ चारों terms को मैं देखो वैसे तो उस form में भी छोड़ा जा सकता है ऐसी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन sin और cos दोनों है ना तो हम चाहते हैं थोड़ा सा simple हो जाए formula तो अगर हम उपर नीचे cos theta से divide कर देंगे तो देखना जरा क्या बचेगा सिर्फ tan theta बचेगा है ना इस rg को उधर multiply कर दो तो v square equal to rg into क्या बचा देखो cos theta से cos theta कड़ गया तो यहाँ mu बचा plus sin theta by cos theta वहाँ पर tan theta बचा upon यहाँ 1 बचा minus mu tan theta और v क्या हो जाएगा square ना तो उधर ले जाओ तो यह है बच्चो velocity का formula यह है velocity का formula समझ में आई बात इतनी velocity से या इससे कम velocity से car अगर turn करेगी तो safely turn कर जाएगी इससे जादा velocity अगर car की हो गई इससे जादा velocity कार की हो गई तो यह centripetal force जादा मांग रहा है और वो है नहीं उतनी क्योंकि इतनी centripetal यह इतने हैं तो यह कह रहे हैं भई हम इतनी force दे सकते हैं तो फिर car को centripetal force नहीं मिलेगी car पूरी तरीके से turn नहीं कर पाएगी और road छोड के निकल जाएगी so this is the formula for the optimum velocity for safe turning on a rough banked road rough मतलब friction है banked मतलब theta angle पे bank है तो यह हमको derive करना होता है इसमें भी अगर हम ऐसा मान लें कि अगर mu 0 है मतलब एक hypothetical सा case लें हम बोलें कि friction भी नहीं है हम तो सिरफ banking पे ही rely करेंगे तो mu को 0 रख देंगे हम तो v क्या आएगा v आएगा under root mu यह 0 mu 10 theta यह पूरा 0 नीचे तो 1 बचेगा और यहां उपर सिरफ 10 theta बचेगा तो rg 10 theta यह अगर friction ना हो तो plus यहां से 10 theta की value 10 theta की value भी आप निकाल सकते हो यह road बनाने में काम आती है engineers के v square by rg v तो अपने को पता रहता है कि यार मैं जो रोड डिजाइन कर रहा हूं मेरे को पता है कि मुझे उस पर कितनी speed रखनी है और radius भी मुझे पता है तो मुझे इस formula से theta निकालने में help मिलेगी कि इस road पे जिसका radius इतना है कार को अगर इतनी velocity से safely turn कराना है तो उसे कितने angle पे bank करना होगा हम उतने angle पे bank कर देते हैं मानलो इसको मैंने रख़े 20 meter per second तो theta निकालके उतने angle पे bank करके road बना दी तो उस road पे 20 meter per second तक की speed से अगर कोई turn करेगा तो skid नहीं करेगा और in fact उससे जादा से भी करेगा तो भी बच ही जाएगा because ये तो हमने friction zero मान के किया है but friction तो zero नहीं है तो बाकी का काम friction संबाल लेगा ठीक तो अपने को यहां तक derive करना होता है notes का link भी link description में भी डाल दूँगा और आगे पीछे के सारे notes जो है वो telegram group पे हैं तो उसको join कर लो मैं आपसे मिलता हूँ next lecture में तब तक के लिए all the very best